ओम शांति। आज 31 अक्टूबर 2022 है। बाबा के इतने सारे टाइटल्स में से एक टाइटल है बिगड़ी को बनाने वाला, गिरे हुए को उठाने वाला। जो बाबा ने आज हमें मुरली में भी कहा कि बाबा कैसे गिरे हुए को उठाते हैं, प्यार से पुचकार देते हैं उसको, ताकि वो खुद सक्षम बन सके और ऊंचा उठ सके। तो हमारा भी वही कर्तव्य होना चाहिए। इसी संदर्भ में आइए जानते हैं आज के बाबा के Avyakt Ishare. अपनी व अन्य आत्माओं की बीती हुई बातों को रहमदिल बनकर समा दो। समाकर शुभ भावना से उस आत्मा के प्रति मनसा सेवा करते रहो। जब पांच तत्वों के प्रति भी आपकी शुभ भावना है, ये तो फिर भी सहयोगी ब्राह्मण आत्माएं हैं। भले संस्कार के वश कोई उल्टा भी कहता, करता या सुनता है, लेकिन आप उस एक को परिवर्तन करो। एक से दो तक, दो से तीन तक ऐसे व्यर्थ बातों की माला ना बन जाए। अगर हम हर कोई अपने चौरासी जन्मों की कहानी देखें तो याद आता है कि पिछले तिरसठ जन्मों में हमने विकर्म ही विकर्म किए हैं। एक भी कर्म हमें बचा नहीं पाया, हमें ऊंचा नहीं उठा पाया। किसी ने थोड़ा तो किसी ने जोर से गिराया। इसलिए अगर बीती को चिंतन करेंगे तो हम कभी भी उठ नहीं सकते। ऐसे ही दूसरी आत्माओं के भी अगर बीते हुए कर्मों की या बीते हुई बातों की माला ही जपते रहेंगे तो ना हम कभी अपने मन में उसके प्रति भावना को बदल सकेंगे और ना कभी उसको सहयोग दे पाएंगे, ना कभी उसको ऊंची दृष्टि से देख पाएंगे। अगर हम वास्तविक स्वरूप में उसको देखें तो क्या पता ये वही आत्मा हो जिसके मंदिरों में मैंने कई बार माथा टेका है, कई बार उसको नाम लिया है उसका, कई बार उसकी हमने आरती गाई है। ये ब्राह्मण आत्माएं ही हैं जो कहीं ना कहीं हम आत्माओं को संपूर्ण बनने में मदद देती हैं। इतना बड़ा सहयोग हमको प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से दे रही है। इसलिए बाबा ने आज हमें कहा कि हमें पहले तो इस ब्राह्मण परिवार के प्रति पूरी निष्ठा से और निश्चय से सहयोगी बनना है। उसके लिए बीती बातों को चित कर चित पर ना रखते हुए उनको भुला करके त्रिकालदर्शी होकर के सामने वाली आत्मा को अनादि और आदि स्वरूप में हम देखें।
बाबा ने आज ये भी कहा कि जब हम प्रकृति उसके प्रति भी शुभ भावना रख सकते हैं जो जड़ है, तो ये तो फिर भी चैतन्य आत्माएं हैं, ये तो फिर भी सहयोगी आत्माएं हैं। इनके प्रति शुभ भावना रखना अर्थात खुद को शुभ भावना से संपन्न बना पाना। इसीलिए बाबा ने आज कहा कि ये एक से दो तक व्यर्थ की माला ना बनाते हुए, आत्मा की कमजोरी को ना देखते हुए उसके उस असली स्वरूप को देखें और उसके प्रति सहयोगी बनकर अपनी शुभ भावना और शुभकामना के स्टॉक को बढ़ाते चलें, तभी उस स्टॉक से हम विश्व की सेवा कर सकेंगे। ओम शांति।